अस्सलाम वालेकुम कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। जहाँ रहें, खुश रहें, आबाद रहें और मुझे अपनी दुआ में याद रखें। आज छुट्टी थी तो सुबह सुबह मैंने लॉन्ड्री कंप्लीट कर ली थी, लेकिन अब मैं कपड़े समेटने आई थी। लॉन्ड्री वाले दिन जो सबसे मुश्किल काम मुझे लगता है, वो लगता है कपड़ों को समेटना, उन्हें तय करना और उन्हें वापस वार्डरोब में उनके सेक्शन में रखना। एक्चुअली मेरी वार्डरोब बहुत मैसी हो गई थी, बहुत नए पुराने कपड़े इकट्ठे हुए थे तो मैंने सोचा क्यों ना बच्चों के कपड़े, मैं जो नए बच्चों के ड्रेसेस हैं वो सारे मैं समेट के पैक करके रख दूँ। बच्चों के जितने भी नए कपड़े थे वो मैंने बाहर निकाल लिया, अब मैं बैग लेके आऊँगी, लेके आई हूँ और इन सबको इसमें पैक करके रखती जाऊँगी। उससे पहले मैंने सोचा कि क्यों ना आप लोगों को बच्चों के कपड़े दिखा दूँ। ये सब कपड़े कुछ मैंने पैंट्स लाहौर से मंगवाई थी, कुछ भाई मेरा दुबई से जो अभी रिसेंटली आया वो लेके आया था और कुछ छोटी सिस्टर शर्ट्स लेके आई थी बच्चों की। ये वाली जो शर्ट्स, शर्ट है, ये अली की है, ये मेरा भाई जो अभी मैंने बताया दुबई से आया वो बच्चों के कुछ कपड़े लेके आया है। एक ये शर्ट अली की है, एक ये टी शर्ट भी अली की है। इसके नीचे ये जो ड्रेस शर्ट है, ये भी वहीं का कोई ब्रांड है, ये भी उन्हीं, ये भी वही लेके आया था। इसके बाद ये शाजिल के कपड़े हैं, ये फुल बाजुओं की शर्ट है, ये वाइट हाफ़ बाजुओं की शर्ट है। ये शर्ट बहुत प्यारी शर्ट है, इसका कपड़ा भी बहुत अच्छा है। एक्चुअली ये है कि साइज़ बहुत इसका छोटा है। उसको भाई को अंदाज़ा नहीं था कि वो बच्चों के साइज़ का और किस एज को क्या साइज़ आएगा। और ये उनके शॉर्ट्स हैं, साइम अली सब बच्चों के वो शॉर्ट्स लेके, बाकी भी चीज़ें लेके वो मैं आपसे नेक्स्ट किसी व्लॉग में शेयर करूँगी। इसके बाद बारी आती है इन पैंट्स की। पैंट्स का ये है कि पैंट्स मैं हमेशा स्टॉक में रखती हूँ, पैंट्स शर्ट्स, क्योंकि यहाँ से मैं कपड़े परचेज़ नहीं करती। मेरे, मुझे ये होता है कि अचानक से कहीं जाना पड़ जाए, कोई शादी आ जाए, कोई इवेंट हो, कोई बर्थडे हो, तो बच्चों के पास कपड़े, आपको पता है कि बच्चों के जितने भी कपड़े हों वही काम होते हैं। एक दो बार वॉश हो जाए तो बच्चों के कपड़ों में वो वाली शाइन नहीं रहती, इसलिए फिर बच्चों के कपड़ों का आपको मसला ना बने, इसलिए मेरी कोशिश होती है कि मैं उनके कपड़े स्टॉक में ही रखूँ। ये ये जितनी भी पैंट है आप देख रहे हैं, ये सब के सब मैंने क्रीम ब्लॉक से परचेज़ किए। ये वाइट बहुत ही अच्छा कपड़ा होता है इनका और प्राइसेस भी बहुत नॉर्मल होती हैं, बहुत ही अच्छा कपड़ा है इनका। ये वाइट वाइट के नीचे आप ये जैसे देख रहे हैं ब्लू ब्लू और वाइट जीन्स, ये तो मुझे बच्चों को पहने हुए बहुत अच्छी लगती है। और उनका एक ये भी एडवांटेज होता है कि ये किसी भी शर्ट्स के साथ मैच हो जाती हैं। नीचे जैसे ये मेहंदी कलर आप देख रहे हैं, इसके नीचे ये ब्राउन कलर है।
तो इनका ये होता है कि जैसे भी जो आपके पास शर्ट पड़ी है, आप उसको मैच करो और बच्चों को पहना के इजीली कहीं भी जा सकते हो, आपको मसला नहीं बनता, अचानक से कहीं जाना पड़ जाए तो। वाइट तो मुझे वैसे ही बड़ी अच्छी लगती हैं, ये गोल्डन और ये एंड पे फिर वो छोटों, छोटे की वाइट है। जी, ये तो होगी पैंट्स। अब पैंट्स के बाद अब मैं आपको दिखाने लगी हूँ शर्ट्स। ये सारे शर्ट्स मेरी जो छोटी सिस्टर है, वो जब कराची गई थी छुट्टियों में, वहाँ से लेके आई थी। ये देखिए, बहुत ही प्यारा कलर है, येलो कलर। ये छोटे शाजिल की शर्ट है, ये उसने परचेज़ की थी चेज़ वैल्यू से। तकरीबन सारी शर्ट्स उसने चेज़ वैल्यू से परचेज़ की है। और मैं आपको बताऊं कि ये इनके बहुत ही मुनासिब प्राइस और इनका जो स्टफ़ है वो बहुत ही अच्छा, बहुत प्यारा स्टफ़ है और प्राइस इनकी बहुत ही मुनासिब। असल में उनका कोई सेल का पैकेज चल रहा था कि थ्री शर्ट्स पे एक फ्री, जस्ट टू हंड्रेड की शायद एक शर्ट पड़ी थी उसे। बहुत ब्राइट कलर और बहुत ब्लेंडेड स्टफ़ है, बहुत आउटस्टैंडिंग इनका स्टफ़ है। यही शर्ट्स अगर हम कहीं बाहर से परचेज़ करते हैं किसी भी बच्चों के ब्रांड से, तो आपको पता है कि थाउजेंड से तो वो लोग स्टार्ट करते हैं, बहुत भी मतलब कॉस्टली वो शर्ट्स हमें पड़ती हैं। तो इसलिए ये शर्ट्स कुछ होती है मेरे पास और कुछ मैं पैंट और इजीली मैं बच्चों को कहीं भी पहना के जा सकती हूँ। स्टॉक का ये फ़ायदा होता है आपको। अब ये देखें, ब्लू शर्ट बहुत ही प्यारी कलरफुल सी है, बच्चों अट्रैक्ट भी करती है, बच्चे शौक से भी पहनते हैं। जैसे ये अब ये पर्पल है, इसके नीचे ये ब्लू है, ये फिर ये ब्राउन शर्ट है, ये पोमा लिखा हुआ है जिसके ऊपर, इसका भी कलर बहुत ब्राइट है, बहुत अच्छी लगती है बच्चे पहने हुई बच्चों को। ये एक्चुअली आपको शायद ब्लैक लग रही है, ब्लैक नहीं है, ये नेवी ब्लू में है, कैमरे के इफेक्ट से शायद आपको लग रही हो। और ये पर्पल है सिंपल शर्ट साइम की, ये भी बहुत प्यारी है, ये भी साइम की है। अब ये जो नीचे शर्ट्स है ना, स्काई आपको नज़र आ रही है, ये उसने बाई की थी हैदरी के साथ एच एम है वहाँ से। बहुत रीज़नेबल शर्ट्स हैं। ये है क्या है तो सारी ब्रांडेड शर्ट्स, बस माइनर से इनमें डिफेक्ट है और इतना ऐसा कोई मतलब बड़ा नहीं है, लेकिन इनके प्राइजेस बहुत ही रीज़नेबल है। फाइव हंड्रेड की शर्ट है ये। देखिए इनका कपड़ा, इनकी स्टिचिंग, इनकी फिनिशिंग, हर चीज़ आउटस्टैंडिंग, बहुत ही प्यारी शर्ट्स हैं। और ये तीनों के आप सोच रहे होंगे एक जैसी शर्ट्स हैं, एक जैसे कलर, तो मेरी कोशिश होती है कि मैं बच्चों को एक जैसे कलर पहनाऊँ। मुझे अच्छा लगता है कि सारे बच्चे एक जैसे कपड़े, सेम ड्रेसिंग उनकी। ये तो होगी मेरी बच्चों की की कलेक्शन जी। अब एंड में आप लोगों से फिर कहना चाहूँगी कि मेरे।